पुलिस अधीक्षक शशि मोहन ने जशपुर जिले का कार्यभार संभालते ही जिले के गुम इंसानों की अत्यधिक संख्या पर चिंता जताई एवं उन्हें ढूँढने एवं बरामदगी कार्रवाई हेतु जिले के सभी थाना चौकी प्रभारियों की मीटिंग लेकर गुम इंसानों की डाटाबेस तैयार किया गया है। गुम इंसानों को ढूँढने हेतु अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक जशपुर अनिल कुमार सोनी के नेतृत्व में कई पुलिस टीमों का गठन करते हुए साइबर सेल को भी पतासाजी हेतु लगाया गया है। गुम इंसान पतासाजी एवं बरामदगी अभियान के तहत विगत तीन माह में ही अभियान चलाकर जिले के विभिन्न थाना चौकी क्षेत्र के कुल एक सौ सत्ताईस गुम इंसान में महिला उन्यासी, पुरुष चौदह, बालक पाँच एवं बालिका उन्नीस थे। उनकी पतासाजी उपरांत बरामद कर उनके परिजनों परिवारजनों के सुपुर्द किया गया है।
जशपुर पुलिस के द्वारा एक विशेष अभियान चलाया गया कि हमारे ज़िले में काफ़ी शिकायत थी कि कई लोग गुम इंसान यहाँ दर्ज है और जशपुर छोड़ के बाहर चले गए हैं, जिसमें बहुत सारी महिलाएँ थी, बच्चे थे, नाबालिग बच्चियाँ थी। तो एक विशेष अभियान के दौरान पिछले सौ दिनों में हम लोगों ने 127 व्यक्तियों को जो गुमे हुए थे लेके आए और उन्हें उनके परिजनों को सौंपे हैं, जिसमें 89 महिलाएँ हैं, 19 नाबालिग बच्चियाँ हैं, पाँच नाबालिग बच्चे हैं और 14 पुरुष हैं। अलग अलग केस में किन्हीं कारणों से वो जशपुर से बाहर चले गए थे। कई बार बच्चियाँ जो है मुंबई दिल्ली चली गई, कई बार जो बच्चे हैं वो किन्हीं कारण से घर से नाराज़ होकर चले गए, कई पुरुष भी चले गए। तो अलग अलग केसेस थे और पुलिस की विशेष टीम राज्य के भीतर और कई बार राज्य के बाहर भी जाकर उन्हें दस्तयाब किया गया और ला के उन्हें परिजनों को सौंपा गया। अभी भी हमारी टीम इस वक्त भी तीन नाबालिग बच्चियाँ मुंबई चली गई हैं। इस वक्त महाराष्ट्र में हमारी टीम है और लगातार हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि हमारे ज़िले में जितने भी इस तरह के केसेस हैं उसको हम लोग सॉल्व करें।